हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? I hope आप सब ठीक होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं shami kabab. चलिए शुरू करते हैं। ये हमने आधा किलो बोनलेस चिकन लिया है। इसे अच्छे से हमने वॉश कर लिया है। ये लिए हमने दाल चने की, इसको हमने भिगो लिया था दो तीन घंटे के लिए। ये हमने वज़न में 200 ग्राम दाल होगी। ये ये हम लेंगे कुकर, इसमें डालेंगे ये चिकन। अब ये डालेंगे दाल, डालेंगे अदरक लहसुन। ये हमने अदरक लिया है, लहसुन के जवे लिए हैं आठ दस। और लिए दो सूखी लाल मिर्च, इनको तोड़ के डाल देंगे। नमक लेंगे एक चम्मच और आधा गिलास डालेंगे इसके अंदर पानी। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस आधा ही गिलास डालना है। चार सीटी लगा लेंगे। चार सीटी के बाद अब ये देखिए हमने खोल के देखा, हो चुका है। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे। अब लेंगे हम चॉपर, इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज चॉप करी हुई और डालेंगे दो हरी मिर्चें और डालेंगे हरा धनिया। अब इसको चॉप कर लेंगे। ये चॉप हो चुका है। अब डालेंगे हम ये दाल और चिकन, इनको भी हम चॉप कर लेंगे। अब ये चॉप हो चुका है। अब डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, डालेंगे गरम मसाला पाउडर, डालेंगे काली मिर्च पाउडर, डालेंगे चाट मसाला पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच भर के डालेंगे जीरा मसाला, दो चम्मच डालेंगे घी, नमक डालेंगे थोड़ा, एक डालेंगे अंडा। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मिक्स हो चुका है। अब हम इसकी टिक्कियाँ बनाएंगे। ये देखिए, अभी टिक्कियाँ बना लेंगे हम इन सब की। ये देखिए, इस तरह से बनानी है। अब टिक्की बन चुकी है। अब लेंगे तेल, ये गर्म हो चुका है, इसमें डालेंगे टिक्कियाँ। थोड़ा धीरे धीरे डालनी है, ध्यान से।
अभी हमने पलट ली थी, एक तरफ से हो चुकी हैं सुनहरी। दोनों साइड से सिक चुकी हैं ये। अब हम इनको निकाल लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट बनी थी, एकदम मुंह में घुल जाने वाली। आप भी बनाइए। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।